Baray match ka bara khiladi अब लगाएगा सबकी बाजी। किसी ने सही कहा है, जो बड़ा खिलाड़ी होता है ना वो हमेशा बड़े मौकों पे ही चलता है। चाहे आपको याद होगा कि virat kohli की कुछ अर्सा पहले फॉर्म नहीं थी, लेकिन पाकिस्तान के खिलाफ मैच खेला तो 50 रन स्कोर कर दिए, इंडिया की तरफ से लीडिंग रन स्कोरर था। इसी तरह से आईपीएल के अंदर इतना चल नहीं रहा था, काफी ज्यादा क्रिटिसिज्म हो रहा है, लेकिन अब आया जब मुश्किल मैच आया, जब आरसीबी को जरूरत थी क्वालिफाई करने के लिए virat kohli की, तो virat kohli ने इसको कह सकते हैं अपने इसको कह सकते हैं मजबूत कंधों के ऊपर सारा बोझ लिया। वही वाली इनिंग्स खेलना शुरू कर दी जो आज से 2016 के अंदर इसने इनिंग्स खेली थी, चार लगातार बड़ी इनिंग्स खेल के आरसीबी को क्वालिफाई करवाया था। वही virat kohli ने आज दोबारा से जब आरसीबी को सख्त जरूरत थी 74 रन की इनिंग्स खेली 135 के strike rate के साथ, जिसके अंदर काफी सारे चौके और छक्के मौजूद थे। 169 रन का रन था। गुजरात टाइटन सबसे खतरनाक टीम इस ग्रुप टेबल की, सबसे अच्छी बॉलिंग सबसे अच्छी बैटिंग के खिलाफ आरसीबी ने जबरदस्त किस्म की परफॉर्मेंस दी। आरसीबी के ओपनर से सारा मैदान क्लियर कर दिया। फैफ डु प्लेसी हालांकि स्लो थे, लेकिन virat kohli के साथ खेलते हुए वो लगा, लगा ही नहीं कि वो स्लो खेल रहे हैं। और फिर रही सही कसर ग्लेन मैक्सवेल ने आके पूरी कर दी। तेजी से उन्होंने 40 रन बनाए और आरसीबी ने मैच जीत लिया। अभी लंबी कहानी, आरसीबी अभी क्वालिफाई नहीं हुई। हम सब जानते हैं कि दिल्ली अभी दिल्ली के पास स्ट्रॉन्ग चांस है, दिल्ली ने मैच जीतना है जैसे तैसे करके, अगर दिल्ली मैच जीत गई तो दिल्ली क्वालिफाई कर जाएगी। लेकिन फिलहाल जो हालात हैं वो ये हैं कि भाई सिंपल सी बात है, अगर तो आरसीबी क्वालिफाई कर दी तो भाई गारंटी के साथ लिख लो कि कोहली नहीं छोड़ने वाला, क्योंकि कोहली का बल्ला आ गया। मैंने जैसे पहले ही कहा था, बड़े मैच का बड़ा खिलाड़ी जब प्लेऑफ में जाके खेलेगा तो छोड़ेगा नहीं, मारेगा चुन चुन के, टन टना टन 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 टाना, अब लगाएगी सबकी बाजी। मतलब कि कोहली छोड़ने वाला नहीं है, जिसको कह सकते हैं इतनी जबरदस्त किस्म का लग ही नहीं रहा था ये virat kohli वो वाला खेल रहा जो पिछले मैचेस में खेल रहा था। हालांकि इस मैच से पहले वाले मैच में कोहली अच्छा लग रहा था, लेकिन जल्दी आउट हो गया था, तेजी से रन बना रहा था, लेकिन वही लय को बरकरार रखा virat kohli ने और बड़ा ही स्मूथली खेला। आते साथ ही चौके मारे, जब 50 हो गए तो फिर छक्के भी मारना शुरू कर दिए। मतलब कि नजर आया कि virat kohli का वो जो पुराना वाला virat kohli था ना, वो नजर आ रहा था इस मैच के अंदर। 74 रन बनाना टी ट्वेंटी के अंदर कोई आसान काम नहीं है, लेकिन उसने बना दिया। इसका मतलब है कि कोहली के पास अभी भी दम है। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से पहले ये बहुत इसे कह सकते हैं ना खतरे के वारंट निकलने वाले साउथ अफ्रीका के खिलाफ सीरीज में, तो शायद virat kohli को रेस्ट दें, खेले ना। लेकिन अगर तो प्लेऑफ की सिचुएशन में आरसीबी चली जाती है और virat kohli खेलता है तो फिर तो ये छोड़ेगा नहीं। मैं बता रहा हूं कि चार मैचेस, अगर तीन मैचेस प्लेऑफ के ये खेल लेगा तो उसमें दो पचास मस्ट मारने वाला ये, और ये दो पचास जो होंगे वो मैच विनिंग होंगे। ओवरऑल आरसीबी की परफॉर्मेंस अच्छी थी, हेजलवुड और हसारंगा ने अच्छी बॉलिंग की। उसके अलावा गुजरात टाइटंस को कह सकते हैं अच्छी टीम है, नो डाउट ग्रुप की लीडिंग जिसको कह सकते हैं टीम है। उसके अलावा उसकी परफॉर्मेंस अच्छी है, उस टीम को हराना बहुत बड़ी बात होती है। इसी से पता चलता है कि आरसीबी ने अच्छी परफॉर्मेंस दी और आरसीबी वाला मैच जीत गई। अब सारी जिसको कह सकते हैं आरसीबी फैंस की नजरें पॉइंट्स टेबल के ऊपर। सिंपल सी सिचुएशन है, दिल्ली को मैच हरवाना है तो आरसीबी क्वालिफाई करेगी और दिल्ली वालों को अगर क्वालिफाई करना है तो दिल्ली को मैच जीतना है। मैं क्योंकि आरसीबी का फैन हूं, मैं तो चाहूंगा कि दिल्ली मैच हार जाए। दिल्ली वालों है देखो हाथ जोड़े ने मैच हार जाओ, कुछ नहीं होता, अगले सीजन में आ जाना। पिछले सीजन में भी आप लोगों ने खेला था प्लेऑफ, इस सीजन में क्या खेल के करना, अगले सीजन में आ जाना। इस बार आरसीबी को क्वालिफाई करने दो भाई, कुछ नहीं होता, आरसीबी बड़ी अच्छी टीम है, बेचारी एक सीजन नहीं जीती, इनको जीतने दो। हालांकि दिल्ली बेचारी भी सीजन नहीं जीती हुई, दिल्ली और आरसीबी को ही जाना चाहिए था, लेकिन क्या कर सकते हैं, अब हालात कुछ ऐसे हैं। इस बार सारी वो टीमें हैं जिसके राजस्थान के अलावा वो टीमें क्वालिफाई करेंगी जो टाइटल नहीं जीती हुई, और इस सिचुएशन में अगर राजस्थान जीत जाते तो फिर वही होगा कि जीती हुई टीम जीत गई। लेकिन let's see क्या होता है, दो नई टीम है, उसके अलावा आरसीबी का चांस स्ट्रॉन्ग है क्वालिफाई करने का, लेकिन दिल्ली कुछ भी कर सकती है। दिल्ली का मैच है मुंबई के साथ और मुंबई जो है अपना आखिरी मैच हमेशा जीतने के लिए खेलती है, छोड़ेगी नहीं मुंबई भी, तो मुंबई पे भरोसा किया जा सकता है। हाँ ये भी हो सकता है क्या पता रोहित शर्मा हार जाए क्योंकि दूसरी तरफ कोहली है, लेकिन देखा हम दोनों में अच्छा बॉन्ड है, अभी मजाक कर रहा हूँ मैं, दोनों अच्छे खिलाड़ी हैं, लेकिन let's see होता क्या है। आरसीबी वाले बड़े खुश होंगे, virat kohli की फॉर्म आ गई, मैं भी बड़ा खुश हूँ, बड़ा खिलाड़ी Baray match का ही होता है और उसने प्रूफ कर दिया, सुपर नो। जितना भी हेटर्स थे सारे जो उसको सपोर्ट कर रहे थे, सपोर्टर और खुश हो गए होंगे, जो हेटर्स होंगे उनका मुंह बंद हो गया होगा। तो होप्स हो कि आरसीबी क्वालिफाई कर जाए। Let's see अभी आईपीएल में कुछ मैचेस बड़े अहम है, उसके बाद दोबारा से वीडियो में हाजिर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। अगर आप खुश हैं virat kohli की फॉर्म से तो भाई जरूर वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।